मत प्रदेश के मुख्मंत्री शिवराज सिंग चोहाना जिन दौर पहुचे जहां विधाय के वन पूर्व मंत्री जीतु पटवारी को उनके कारिकाल में शामिल नहीं होने दिया गया इसको लेकर पूर मंतरी जीतु पत्वारी ने मुख्षमंतरी शिवराज सिंग को आडे हाथों लेते हुए कहा कि शिवराज भाजपा के मुख्षमंतरी है या फिर प्रदेश के उन्होंने कहा कि मैं एक जन प्रत्रीदी हूँ इस नाते मैं वहाँ पहुचा तो मुझे कहा गया कि आप कर्णिमंत्र नहीं है ये कहकर बाहर कर दिया पटवारी को मुख्यमंत्री के कारिक्रा में शामिल नहीं होने को लेकर हमारे सनवदाता इमरान मंसूरी ने जीतु पटवारी से खास बातचीत की है तो क्या कुछ कहा उन्होंने आप भी देखे ये रिपोर्ट तो आप कहा गया कि यह बीजेपी के जन्पृति निदियों को बुलाया गया है आपको नहीं बुलाया गया फिर बाद मुझे पता चला मीडिया को भी इसमें इनवाल नहीं किया गया मीडिया को भी इन सब कारिक्रमों से बहार रखा गया सवाल यह है कि जब कोविट से पहले आप केते थे सब को मिलके लड़ना है अब केतों समिछा में या कोविट की किसी भी प्रोसेस में सिर्फ बीजेपी के लोग इनवाल तो यह बीजेपी के मुख्यमंत्री है प्रदेश की मुख्यमंत्री जन्पृति मिदियों का जो एक पर कि आज दर केसा यह सवाल है हम मांग करते हैं शुराश सिंगी से कि पोश्ट कोविट सकारात्मत सरोकार सामाजी कितने विप्रीत असर आया है उससे आप अउगत हो आपने गरीबी मिडिल क्लास के लोग क्या परेशानी है गरीबों की क्या परेशानी है कोविट से पेशें से आपको घ्यान में लाते हैं संग्यान में लाते हैं तो मुख्य मंत्री मेरे डरे हुए हैं मुख्य मंत्री मेरे नकारात्मत बाते के आधी हो गया है के वल उनकी पीट थप थपा वावाई करो वही सुनेंगे वही देखेंगे और वह वावाई करेंगे मैं मानता हूँ य लोगतंत्र के लिए आगात पहुचाने वाला विशे हैं, मध्य प्रदेश के हमारे परिवार के इंदोर शहर का एक तरह से अपमान है, मेरे मुख्य मंत्री ने इंदोर का अपमान किया है ग्रोबेंज टीवी चानल के लिए राहू से इम्रान मंसूरी की रिपोर्ट